जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। बॉलीवुड के अभिनेताओं के लिए ओटीटी आप जानते हैं क्या है? ओटीटी एक तरह से टीवी सीरियल का जो एक पूरा दौर था ना, वो बन चुका है। जैसे पहले कहते थे कि अरे हम तो बड़े स्क्रीन के सितारे हैं, हम छोटे स्क्रीन पे जाके क्या करेंगे। वही कुछ आलम आजकल सितारों के साथ हो चुका है जो ये कहते हैं कि भैया हम तो बिग स्क्रीन के हैं, ओटीटी ओटीटी हमारा काम नहीं। लेकिन अगर आप देखें तो समय की मार झेल रहे बॉलीवुड ने इस समय काफी हद तक अडेप्टेशन को अपना लिया है। चाहे हम यहाँ पर अक्षय कुमार की बात करें या अजय देवगन की बात करें, बड़े-बड़े सितारों ने यहाँ पर ओटीटी के ऊपर अपना डेब्यू कर लिया। लेकिन अभी भी कई सारे सितारे हैं जो कि सकाड़ में बैठे हुए हैं कि नहीं भैया, हमसे ऊपर तो कोई भी नहीं है और हम अपने आप को कभी भी ओटीटी का स्टार कहलाने के काबिल नहीं बनने देंगे। अभिषेक बच्चन की अगर हम बात करें तो अभिषेक बच्चन जब तक बॉलीवुड के मेन स्ट्रीम मूवीज के पीछे पड़े हुए थे तब तक कहीं ना कहीं उनको वो रिकग्निशन नहीं मिल रहा था। लेकिन जैसे ही उन्होंने ओटीटी के ऊपर कदम रखा ब्रीथ के थ्रू, आज देखिए हर तरफ उन्हीं की बात चल रही है। ब्रीथ का दूसरा सीजन सामने आया और हर तरफ अभिषेक बच्चन की तारीफ चल रही है। ऐसे में अगर हम बात करें तापसी पन्नू की, शाबाश मिट्ठू, दोबारा, ये दो मूवीज उनकी ऐसी थी जिन्होंने थिएटर में किसी को घुसने ही नहीं दिया। पहले ही अपनी आभा इतनी कड़ी कर दी उनने कि भैया नहीं, हमें देखने बताना, हम बड़ी ही घटिया मूवी है। ऐसे में अब इसी फहरिस्त में और आगे बढ़ते हुए उनकी एक और मूवी रिलीज होने वाली है जिसका कि नाम blur है। ऑब्वियस सी बात है, जिस तरह का इसका लुक सामने निकल कर आया है उससे समझ में आ रहा है कि ये भी एक हॉरर सस्पेंस टाइप की मूवी होने वाली है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसको 9 तारीख को डायरेक्ट ओटीटी के ऊपर ZEE5 पर रिलीज किया जाना है। ये बॉलीवुड के इस बड़े सितारे मतलब कि तापसी पन्नू के लिए किसी सेटबैक से कम नहीं है कि उनकी मूवी अब डायरेक्ट ओटीटी पर आएगी। हालांकि उनको उनकी फीस मिल चुकी होगी, लेकिन उसके बावजूद कहीं ना कहीं मेकर्स को भी इस बात का भरोसा होगा कि अगर इस मूवी को हम लोग थिएटर में रिलीज करते हैं तो शायद इस मूवी को लेकर एक नेगेटिव कैंपेन चल जाएगा और लोग इस मूवी को देखने के लिए जाएंगे नहीं, क्योंकि क्या पता कहानी को लेकर और बाद में क्या कुछ चीज़ें निकल कर सामने आती हैं। ट्रेलर आएगा उसके बाद और चीज़ें क्लियर होंगी। लेकिन हाल फिलहाल में तापसी पन्नू की इस मूवी को लेकर घोषणा हो चुकी है कि अब ये मूवी डायरेक्ट ओटीटी पर रिलीज होने वाली है। बॉलीवुड अभिनेत्री तापसी पन्नू के लिए ये साल कुछ खास रहा नहीं। इस साल आई अभिनेत्री की फिल्म शाबाश मिट्ठू और दोबारा दोनों ही बुरी तरह फ्लॉप साबित हुई। वहीं अब तापसी की फिल्म blur सीधे ओटीटी पर रिलीज की जा रही। अभिनेत्री ने सोशल मीडिया पर फिल्म का मोशन पोस्टर जारी कर रिलीज डेट का भी ऐलान कर दिया है। जी स्टूडियोज और आउटसाइडर्स फिल्म्स का और एक्लेक प्रोडक्शंस द्वारा निर्मित blur एक साइकोलॉजिकल थ्रिलर है जिसमें तापसी पन्नू और गुलशन देवैया मुख्य भूमिका में नजर आएंगे। तापसी पन्नू ने फिल्म का मोशन पोस्टर शेयर करते हुए लिखा कि जो नजर आता है उससे कहीं अधिक हमेशा रहता है। अजय बहल और पवन सोनी द्वारा लिखी गई blur की कहानी एक महिला के इर्द गिर्द घूमती है और उसके संघर्षों का अनुसरण करती है। फिल्म में तापसी पन्नू गायत्री का किरदार निभा रही हैं, जो कि अपनी जुड़वा बहन की मौत की जांच करने की कोशिश करते करते धीरे धीरे अपनी दृष्टि खो देती। फिल्म में तापसी एक निर्माता के रूप में भी काम कर रही हैं। तापसी पन्नू ने कहा कि थ्रिलर मेरी फिल्मोग्राफी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और blur एक ऐसी स्क्रिप्ट थी जो मुझे पसंद आई, इसलिए जब विशाल ने इस प्रोजेक्ट के लिए मुझसे संपर्क किया तो मैंने तुरंत हाँ कर दिया। लगभग आधी फिल्म को ब्लाइंड फोल्ड करके शूट करने के बाद मैं बहुत सारी यादें और असली चोटें घर वापस ले जा रही, जिसने मुझे स्पष्ट दृष्टि को और भी ज़्यादा अधिक महत्व दिया है। सेक्शन 375 के बाद मैं वास्तव में अजय सर के साथ काम करने के लिए काफ़ी ज़्यादा क्यूरियस थी।
निर्माता प्रांजल खांडिया ने कहा कि तापसी के लिए blur एक स्पेशल फिल्म है और वादा करते हैं कि दर्शकों को इसे देखने का अनुभव पहले कभी नहीं हुआ होगा। बता दें कि अजय बहल द्वारा निर्देशित blur का प्रीमियर हिंदी में ZEE5 पर 9 दिसंबर को किया जाएगा। तापसी पन्नू शाहरुख खान के साथ डंकी में भी नजर आने वाली है और ये फिल्म अगले साल रिलीज होगी। लेकिन अगर हम तापसी पन्नू की बात करें तो एक और उनकी मूवी आई थी डार्लिंग करके, उसका कुछ नाम था, मैं भूल रहा हूँ, जिसमें कि उनके साथ राजकुमार राव भी थे। वो मूवी काफ़ी अच्छी लगी थी, मतलब उस मूवी ने काफ़ी अच्छा, उसमें उन्होंने काम भी अच्छा किया था और उस तरह की मूवीज़ करने में मुझे ऐसा लगता है काफ़ी ज़्यादा सहज भी हो चुकी हैं। और ऐसा नहीं है कि देखिए ये blur movie आ रही है ओटीटी पर आ रही है तो बुरी होगी, नहीं, हो सकता है अच्छी हो, लेकिन आज की डेट में जब आपको पता है कि उस किसी मूवी का पोटेंशियल इतना ज़्यादा नहीं है कि उसको थिएटर में उतने दर्शक मिल सकें, दर्शक क्योंकि चूज ही हो चुके हैं आज की डेट में, तो उसको डायरेक्ट ओटीटी पर रिलीज करने में हर्ज ही क्या है। आप डायरेक्ट ओटीटी पर रिलीज करें और ऑब्वियस सी बात है जितना मुनाफा कमा सकते हो उतना कमाएं। आपका इस बारे में क्या कहना है मुझे comment करके जरूर बताएं। मेरी स्टूडियो फिलहाल उतना ही। जय हिंद, जय भारत।